Hello friends, welcome to Mini's veg corner. Normal समोसे तो आप सभी नहीं खाए होंगे, तो इस बार Mini's Veg Corner में बहुत ही स्पेशल samosa recipe लेके आई हूँ मैं, जो है पॉकेट समोसे। ये बहुत ही टेस्टी है और सिर्फ टेस्टी ही नहीं, दिखने में इतने सुंदर और इतने innovative है ना कि अगर आप अपने guest के सामने इसको present करोगे तो उनके मुंह में देखना पक्का पानी आ जाएगा इनको देखते ही। और ये बहुत हेल्दी भी है क्योंकि मैंने इसमें बहुत सारी वेजिटेबल्स डाली है और मैंने इसको दो तरीके से बनाना सिखाया है, तो आपको जैसा पसंद आए आप वैसे इसको ट्राई कर सकते हैं। ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करिएगा और अगर आपको रेसिपी पसंद आए इसको ज़रूर लाइक करना और मेरे चैनल को दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो देर किस बात की, चलो शुरू करते हैं।
samosa शीट बनाने के लिए हमने 2 cup maida ली है, 1 table spoon हमने यहाँ पे नमक का लिया है, 3/4 cup आप Warm Water लें, मतलब आपको बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं चाहिए, थोड़ा गुनगुना पानी, और 1/4 cup आप Oil का लें। अब आप क्या करें, थोड़ा सा आप maida में पानी भी मिला के रख लें, इससे हम अपने samosa शीट को ईजीली चिपका सकेंगे। फिर आप maida के अंदर सबसे पहले नमक डाल दें और फिर उसके बाद हमने जो पूरा तेल लिया था, 1/4 cup जो हमने Oil लिया है वो आपको पूरा इसमें डाल देना है। अब हम इसको एक बार हल्का सा मिक्स करेंगे। हमें एक बार चेक करना है कि जितना हमने क्वांटिटी जो तेल का लिया है क्या वो हमारी maida के लिए इनफ है कि नहीं है। उसको आपको मैं चेक करने का तरीका बताती हूँ। आप जब मिक्स कर लेंगे 1-2 मिनट बाद आप देखोगे कि तेल अच्छे से maida में मिक्स हो गया है। और अभी आप जब अपने हाथ में उसको बाइंड कर लोगे ना तो वो इजीली बाइंड भी हो रहा होगा, देखो ऐसे मुट्ठी बन जाएगी। इसका मतलब जो हमने Oil की क्वांटिटी डाली थी वो एकदम परफेक्ट थी। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर हम धीरे-धीरे पानी डालेंगे। जो मैंने 3/4 cup थोड़े गर्म गुनगुने पानी का लिया था, आपको पूरा पानी नहीं डालना है, धीरे-धीरे करके डालें और फिर उसको बाइंड करें। धीरे-धीरे जैसे हम नॉर्मल रोटी के लिए आटा लगाते हैं वैसे ही आपको इसमें maida का आटा लगाना है। बहुत ही इजी है, बस थोड़ी सी मेहनत लगेगी देखना, पर उस मेहनत का भी मज़ा आ जाएगा जब समोसे बनेंगे और वो इतने टेस्टी बनेंगे ना, आपको भी लगेगा हाँ भाई मेहनत सफल हुई। बट थोड़ा-थोड़ा आप धीरे-धीरे पानी करके डालें और उसको बाइंड करते रहें अपने आटे को, और वो धीरे-धीरे बाइंड होने लगेगा। और बाइंड होने के बाद देखो जैसे मेरा आटा एकदम अच्छे से बाइंड हो गया है, एकदम आपका ऐसे बाइंड हो जाएगा। इसको आपको बाइंड होने के बाद हाफ एन आवर के लिए आप गीले कपड़े से इसको ढक के रख दें। जब तक हमारा ये रेस्ट कर रहा है हम अपना मसाला प्रिपेयर कर लेते हैं। मसाले के लिए मैंने ये सारी वेजिटेबल्स यूज़ ली है और मसाले के लिए मैंने इसके अंदर 1 table spoon यहाँ पे Salt का लिया है। Schezwan sauce लें आप 1 table spoon, काली मिर्ची लें आप half table spoon, chilli flakes लें half table spoon, red sauce 1 table spoon and oregano 1 table spoon.
आप एक पैन लें, उसमें थोड़ा तेल डालने के बाद आप उसके ऊपर प्याज डालें, क्योंकि प्याज को फ्राई होने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए आप सबसे पहले प्याज को अच्छे से फ्राई करें। उसके ऊपर मैंने पत्ता गोभी डाली है। आपको जो वेजिटेबल्स पसंद हो ना, आप वो यूज़ कर सकते हो यहाँ पे। उसके ऊपर मैंने थोड़ी सी गाजर ली है। मैंने पत्ता गोभी को थोड़ा बॉईल करके डाला था, वैसे ही मैंने गाजर को भी थोड़ा बॉईल करके डाला है। और उसके ऊपर मैंने मिर्ची इसमें कट करके डाली है और थोड़ा सा नमक डाला है। 1 table spoon आप नमक डाल दें। नमक से क्या होगा ना, बहुत जल्दी ये लोग फ्राई हो जाएंगे, बहुत ईजीली कुक भी हो जाता है। तो आप इसलिए अच्छे से नमक डाल के इसको 1 मिनट तक रख दें। फिर उसके ऊपर मैं मटर डाल रही हूँ। मटर को भी मैंने थोड़ा बॉईल करके ही इसमें यूज़ किया है और उसके ऊपर मैंने Corn डाले हैं। देखो ठंड का टाइम है और बहुत सारे नए नए वेजिटेबल्स आने लग जाते हैं, तो आपको जो वेजिटेबल पसंद हो ना, आप वो सारी यूज़ करें। और इसके ऊपर मैंने अभी टमाटर भी यहाँ पर छोटे छोटे चॉप करके डाल दिए हैं। और सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके आप 2-3 मिनट तक अच्छे से कुक होने दें। इसके बहुत ही अच्छा टेस्ट लाने के लिए मैंने यहाँ पे 1 table spoon Oregano डाला है, हाफ टेबल स्पून मैं यहाँ पे Chilli flakes का डाल रही हूँ, हाफ टेबल स्पून मैंने यहाँ पे काली मिर्ची भी डाली है। और ये डालने के बाद आप एक बार चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें और फिर 1-2 मिनट तक और अच्छे से इसको कुक होने दें। हमारी सारी वेजिटेबल अच्छे से फ्राई हो गई है। तो अब हम इसके अंदर Schezwan sauce डाल रही हूँ और मैंने यहाँ पे 1 table spoon नॉर्मल सॉस का भी डाला है। इससे बहुत ही टेस्टी, एकदम बहुत टेस्टी फ्लेवर आएगा हमारे मसाले में। तो ये दोनों डालने के बाद अपने आप गैस ऑफ कर दें और एक बार सारे मसाले में इसको मिक्स कर लें और हमारा मसाला एकदम बन के रेडी है। बहुत ही टेस्टी लग रहा है। तो मैं आपको इसका दूसरा तरीका ही बताती हूँ। जो लोग नहीं खाते वेजिटेबल्स का, तो उनके लिए मैं आलू का मसाला बता रही हूँ। आप थोड़े से आलू लें, उनको बॉईल कर लें और फिर मैश करके आप उसको ऑयल में डाल दें। फिर उसके ऊपर मैंने थोड़ी सी मिर्ची कट करके डाली है। 1 table spoon मैं Salt का डाल रही हूँ, 1 table spoon red chilli powder, 1 table spoon काली मिर्ची एंड 1 table spoon Amchoor powder. इसको डालने के बाद थोड़े से इसके अंदर हल्दी भी डालें और सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। और 1-2 मिनट बाद आप देखोगे अपना मसाला एकदम बन के रेडी है। तो आलू का मसाला भी आप इस तरीके से बहुत ही आराम से प्रिपेयर कर सकते हो। हमारे हाफ एन आवर हो गए हैं, हमारा जो आटा है वो भी अच्छे से रेस्ट कर लिया है। तो आप धीरे-धीरे इसके छोटे-छोटे पीसेस कट करें और आपको इसको गोल सर्कल फॉर्म देना है, क्योंकि अब हम इसकी स्ट्रिप्स बनाएंगे, samosa स्ट्रिप्स। तो उसके लिए मैंने एक सर्कल बना लिया है। और अब इसके ऊपर आप हल्की सी सूखी Maida लेके हम इसको बेलेंगे। हमें इसको एकदम गोल शेप देनी है। इसको सबसे पहले एकदम गोल बेलना है, पतला पतला। तो आप इसको एकदम पतला पतला गोल बेल दें, क्योंकि हमें इसको समोसे की स्ट्रिप बनानी है तो वो एकदम पतली पतली स्ट्रिप बनेगी। तो आप इसको सबसे पहले गोल बेल लें, जैसे हम अपनी नॉर्मल रोटी बेलते हैं ना, एकदम वैसे ही।
देखो मेरी रोटी तो एकदम बेल के रेडी है, आपको इतनी ही बड़ी रोटी को बेलना है। अब मैं आपको बताती हूँ कैसे हम इसकी स्ट्रिप कट करेंगे। सबसे पहले हम सर्किल को एक साइड के अंदर से कट कर लेंगे, जिससे हम इसको एकदम स्क्वायर शेप दे दें। तो आप साइड के पार्ट्स इसके कट कर ले और मैं आपको दिखा रही हूँ कि आपको कैसे साइड से कट करना है और उसको एकदम स्क्वायर शेप दे देनी है। तो चारों साइड से आपको इसको कट कर लेना है। जैसे हम मार्केट से आजकल समोसे की स्ट्रिप और ये सब खरीद के लाते हैं ना, आपको लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, एकदम वैसे आपके घर में बन जाएगी बहुत ही आराम से। तो आप ये ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साइड के आप जो स्ट्रिप्स के हमारे पार्ट हैं उनको हटा लीजिए, इनको हम आगे यूज़ कर लेंगे। फिर आप कटर या चक्कू की मदद से भी आप कर सकते हो और एकदम बड़ी बड़ी स्ट्रिप काट लीजिए, थोड़ा मोटा कट करिएगा। मेरे यहाँ पे एक स्क्वायर में तीन ही स्ट्रिप कट हो पाई, अगर आपकी ज़्यादा हो जाए तो आप ज़्यादा कर लीजिएगा। और आप देख सकते हो एकदम लग रही है ना एकदम मस्त मार्केट जैसी एकदम परफेक्ट स्ट्रिप कट करी है। अब मैं आपको बताऊंगी कैसे हम पॉकेट समोसा बनाएंगे। उसके लिए आप क्या करें, एक स्ट्रिप को रखें, उसके ऊपर जो मैंने आपको बताया था थोड़ा सा मैदा में पानी मिला के थोड़ा सा आप उस पर लगा लें, जिससे हमारी दूसरी स्ट्रिप हम जब उस पर रखें तो वो चिपक जाए। आपको प्लस साइन बनाना है, आप देख पा रहे हो ना प्लस बन गया है। फिर आप बीच के अंदर मसाला रखें, अगर आप चाहो तो आप आलू का मसाला भी रख सकते हो या जो अपन ने वेजिटेबल्स का बनाया था वो भी। मैं आपको दोनों से बना के दिखाऊंगी। बीच में मैंने थोड़ा सा वेजिटेबल का मसाला रखा, बस आप एक चम्मच में लेके उतना ही रखें जितना एक टेबल स्पून में आता है ना उतना। फिर आप नीचे वाली स्ट्रिप को आपको सबसे पहले ऊपर इसको कवर करना है। फिर उसके ऊपर आप वापस चिपकाने के लिए थोड़ा सा मैदा लगाएं और फिर उसके ऊपर दूसरी स्ट्रिप जो सामने वाली है उसको रखें। फिर वापस आपको थोड़ा सा उसके ऊपर मैदा लगाना है और नीचे वाली को वापस रखना है। तो ध्यान रखिएगा जो हम फर्स्ट स्ट्रिप ऊपर रखेंगे हमारे मसाले के ऊपर वो रखेंगे नीचे वाली, जिससे इजीली हमारा पैक हो जाए samosa. फिर ऐसे ही करके जो लास्ट पार्ट है वो भी रख दीजिए, है ना। देखो कितना इजी, इतना इजीली और इतना परफेक्ट पॉकेट समोसा बन के रेडी है। अब आप क्या करें, इसको साइड से कवर करने के लिए जो मैंने आपको बताया था मैदा में पानी डाल के उसको साइड से भी आप कर दें, जिससे क्या मसाला बाहर नहीं निकलेगा और हमारा साइड से एकदम कवर हो जाएगा, है ना। बहुत ही इजी बन गया हमारा पॉकेट समोसा। तो अब मैं आपको एक और का करके दिखाती हूँ। इस बार मैं आलू का मसाला करूँगी। तो आप एक स्ट्रिप के ऊपर थोड़ा सा हमारा मैदा का रख के दूसरी स्ट्रिप चिपका लें और इस बार बीच में मैं आलू की जो छोटी सी बॉल बना के उसके ऊपर रख दूँगी।
बस जैसे हमने पहले किया था सेम आपको उसी तरीके से करना है। साइड से आप इसको पूरा कवर कर दें जिससे ये बाहर निकले नहीं। और हमारी क्या है, पॉकेट समोसा बन के रेडी। आप देख सकते हो कितना इजी था करना। अब आप एक कढ़ाई लें, उसको आधा तेल से भर दें और हमेशा ध्यान रखिएगा अपना जो फ्लेम है उसको मीडियम रखिएगा। हम मीडियम इसलिए रखते हैं जिससे हमारा अंदर तक जो हमारे समोसे हैं ना वो अच्छे से अंदर तक सिक जाएं और बहुत ही क्रिस्पी बने। तो मीडियम फ्लेम पे आप अपने जितने पॉकेट समोसा आपके बन के रेडी हुए हैं वो सब डाल दें। आपकी जितनी कढ़ाई में स्पेस हो आप उतना उसमें एक एक करके डाल दें। और आपको बस अब तो कुछ नहीं करना, अब सब बन के रेडी अपने आप हो जाएगा। बहुत ही इजी है और पाँच दस मिनट में आपके समोसा बन के आपके सामने होंगे। और एक साइड से जब वो अच्छे से सिक जाए तो आपको बस इनको टर्न करना है। एक दो मिनट बाद आप टर्न कर दें कि जिससे दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो जाए। और आप देख सकते हो, है ना मस्त एकदम। बस मेरे तो मुंह में पानी आ रहा है कि जल्दी से समोसे बन के रेडी हो जाए। और देख सकते हो आप, मेरा बन के रेडी हो गया है। और मैं आपको दिखाती हूँ कि क्लोज से कितना अच्छा लग रहा है। लग रहा है ना बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी। बस अब आप इसको सर्व करने के लिए एकदम रेडी है। और आप इसको सर्व करें अपनी चटनी के साथ, सॉस के साथ, आपको जैसे पसंद आ वैसे सर्व करें। आपको रेसिपी पसंद है तो इसको ज़रूर लाइक करिएगा और मेरे चैनल को दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। एंजॉय।